हेल्व दोस्तों मैं अभावपरताप और आप देख रहे हैं E.P. गुरूजी आर्ट तो दोस्तों आज हम आपको सबसे आसान तरीके से human brain का चित्र बनाना सिखाएंगे आपने बिल्कुल सभी सुना दोस्तों human brain का चित्र बस आपको करना क्या होगा वीडियो को सुरू से लाज तक देखते रहेगा दोस्तों अगर आप वीडियो को लाज तक देखते हैं तो यह मेरी 100% गारेंटी है आपको जो है human brain का चितर बनाने से कोई भी नहीं रोख सकता है और एक बारा वीडियो को देख लेंगे तो आप जो है फोर्थ टाइम पे भी एक बड़ा सा हाफ सर्क्ल बनाएगा इसको ध्यान से दीखिएगा दोस्तों यहां से आप ऐसे बड़ा सा हाफ सर्क्ल बना देंगे अब आप आजाए नीचे के साइड में आपको करना क्या होगा पहले तो इसको आगे की तरफ बढ़ाएगा और यह के लिए बहुत ही आसान तरीके से स्टेप बाई स्टेप बनाना सिखा देंगे और आपको कोई भी सुझाओ तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वीडियो को इसकी बिल्कुल भी मेंद करिएगा क्यूंकि आज हम आपको जो है विमन ब्रेन के पार्ट के नेम भी बताएंगे और आप यह थर्ड वाला जो हमारा हाप सरके लिए इसको हमें बहुत ही साउधानी पूर्वक यहां से नीचे के साइड में ले जाना होगा यहां से आपको एक चोटी सी लाइन ड्रो करना होगा फिर इसको जो है अंदर बाहर ऐसे ले जाईएगा फिर इसक को हमें ऐसे एक सी दे लाइन नीचे के साइड में ड्रो करना होगा नीचे के साइड में ड्रो करने के बाद एक हाप सरके बनाएगा फिर थोड़ा अंदर बाहर करती विए एक हाप सरके लिए यहां पर आप लाकर इसको मिलाईगा मत इसको जो है यहां पर लाकर छोड़ द अब आपको बहुत ही सौधानी पुर्वक इसको पहले तो आप ऐसे डबल कर दीजेगा डबल करने के बाद यहां से ध्यान से दिखिएगा एक चोटा सा हाफ सरक्ल बनाई इसको आगे की तरह बढ़ाईएगा फिर यहां पर हाफ सरक्ल फिर अंदर बाहर करते हुए यहां पर पर दोस्तों अब आप दिखिएगा यहांसे आपको इसको ऑड़ान के साथ मिलाना होगा और एक सीधी लाइन अप इससे ड्रॉ कर देंगे इसको आगे की तरह बढ़ादे consumo पर आप बहुत ही आसान तरीके से चोटी-चोटी लाइन ड्रॉ इन ड्रॉ कर दीजेगा चोटी- फोर्थ वाला हाप सर्कील है इसकी हैप से जो है इसको बहुत ही सौधानी पुर्वक यहां से एसे लजाएगा और आपको जो है इस वाले पोश्चन पर लाकर ऐसे मिलाना होगा लाने के बाद एक छोटा सा हाप सर्कील यहां पर और इसको बहुत ही सौधानी पुर्वक इस साथ यहां पर मिला दीजिएगा अब आपको यहां पर चोटी चोटी लाइन ऐसे चोटी चोटी लाइन ड्रॉ करना होगा यहां पर यहां पर आपको एक लाइन ड्रॉ करना और यहां पर आपको एक लाइन ड्रॉ करना और यहां पर आगे की तरफ बढ़ा दीजिएगा तो द तो चलिए अब हम जो है इसके पार्ट्स नेम लिखना शुरू करते हैं करते हैं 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 लिखना शुरू करते हैं